हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम अपने किचन में बनाते हैं एक डिलीशियस सी और हेल्दी 10 मिनट में बन जाने वाली breakfast की रेसिपी। तो चलिए इसे कैसे बनाना है तो देख लेते हैं अपने किचन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इसे बच्चों के breakfast या लंच में भी दे सकते हो, स्कूल लंच बॉक्स में भी इसे आप दे सकते हो इस breakfast recipe को, और हेल्दी है। तो चलिए इसको तैयार कर लेते हैं अपने किचन में। तो हमने तीन बड़े कप से सूजी ले लिया है, बारीक सूजी ले लिया है हमने, और एक बड़ी कटोरी हमने दही ले लिया है, और उसी कटोरी में हमने पानी ऐड कर लिया है एक कटोरी, और सभी को अच्छी तरह से मिला लिया है। तो ये देखिए हमने पहले दो चम्मच हमने बड़ी चम्मच लिया था दही, फिर हमने दो चम्मच बाद में ऐड किया, तो पूरी एक कटोरी हमारी दही हो चुकी है और एक कटोरी पानी हो गई है इसमें ऐड। तो सूजी और दही को अच्छी तरह से हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे और फेंटने के बाद थोड़ी देर के लिए इसे हम छोड़ देंगे ताकि ये सूजी जो है वो फूल जाए अच्छी तरह से। तो ये देखिए पाँच मिनट फूलने के बाद हमारी जो बैटर है वो इस इस तरह की है और इसे मिक्सर जार में हम डालकर पीस लेंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए हम मिक्सर जार में चम्मच की सहायता से इसे हम डाल लेते हैं मिक्सर में और इस एक पेस्ट बना लेते हैं, बाइंड नहीं, थोड़ा सा ये हमें मिक्सर जार को चलाना है। तो इसमें भी हम अगर थोड़ा सा इसी कटोरे में हम पानी लेकर, ताकि जो इसमें सटे हुए हैं बैटर को अच्छी तरह से घोल कर इसी में हम पानी ऐड करके और मिक्सर जार को चला लेंगे। तो ये देखिए दो सेकंड के लिए चलाना है अच्छी तरह से। तो ये पीस कर अच्छी तरह से बाइंड पीस जाएगी और काफ़ी फ्लफ़ी बनेगी। तो ये देखिए ना हमने इसमें इनो ऐड किया है और ना ही हमने इसमें सोडा ऐड किया है। तो हमारी जो बैटर है वो पीस कर देखिए इसकी थिकनेस ऐसी होनी चाहिए और इसको चम्मच की सहायता से हम इसे ऐसे फेंट लेंगे कुछ देर के लिए, दो तीन मिनट के लिए इसे ऐसे फेंटेंगे तो ये काफ़ी फ्लफी सा हो जाएगा। इसमें इनो और सोडा की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही सॉफ्ट बनकर रेडी होगी, क्योंकि इसमें इनो और सोडा का काम भी हमारा दही करता है। तो ये देखिए हमारे बैटर जो है वो फेंटने के बाद रेडी हो चुके हैं। तो हम इस टाइप का प्लेट ले लेंगे, आप चाहो तो कोई भी छोटी-छोटी प्लेट भी ले सकते हो। तो कढ़ाई को पानी उबलने के लिए हमने छोड़ रखा था पहले से ही, तो इसके ऊपर हम एक प्लेट डाल लेंगे। आपके पास कोई भी स्टेन हो तो आप स्टेन का यूज़ कर सकते हैं, हमारे पास स्टेन था अभी मिल नहीं रहा है। तो ये देखिए बैटर को हम इसमें डाल देंगे और ढक कर छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए, और जो हवा ना निकले तो इसको थोड़ी सी पेपर को फोल्ड करके इसे हम कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए 10 मिनट के लिए वो पक रही है, तब तक हम बादाम का चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए हमने तेल, कढ़ाई को गर्म करके तेल ऐड कर लिया है। आधी चम्मच हमने जीरा, मिर्च और सरसों ऐड करके और एक चम्मच चना दाल ले ली और तड़के लगा लिए हैं। और साथ में हमने दो बड़े कप हमने छोटे छोटे कप से हमने बादाम ले लिया है, पीनट ले लिया है, रॉ पीनट। और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, क्रिस्पी होने तक, ब्राउन करने तक इसे भून लेंगे। और ये देखिए हमारी जो बादाम है वो भून चुकी है, तो इसे हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करके इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे निकाल लेते हैं पहले कढ़ाई से जो है हमारे बादाम, उसको हम निकाल लेते हैं मिक्सर जार में। और इसी के साथ हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करके थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और फिर मिक्सर जार को चलाकर इसे पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए स्टीम होने के बाद हमारे सूजी का जो नाश्ता है वो भी रेडी हो चुका है। आप इसे चक्कू या टूथपिक की सहायता से देख सकते हो कि अंदर तक ये पका है कि नहीं। तो ये अच्छी तरह से पक गया है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं, ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और जो हमने चटनी पीसा था बादाम का, उसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं दूसरे बॉल पे। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ये आसानी से निकल जाएगा। तो ये देखिए हमारी जो करची है उससे अच्छी तरह से हमने निकाल लिया है और छोटे छोटे पीसेस में इसको कट कर लिया है। तो चौकले पे रख के हमने छोटे छोटे पीसेस कर लिए। आप चाहो तो बड़े पीसेस भी कर सकते हो इसको, अपने अनुसार जो भी आप शेप रखना चाहो उस शेप में आप इसे कट कर सकते हो। तो मैंने इसे इस शेप में कट कर लिया है। और साथ में हमने कढ़ाई जो गरम गरम कढ़ाई थी उसमें तेल डाल लिया है, थोड़ी सी राई डाल लिया है और एक मिर्च डाल लिया। मिर्च अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं, तीखा कम ज़्यादा कर सकता है। हाँ, अगर आपके पास धनिया पत्ता हो या कड़ी पत्ता हो तो आप इसे इसमें यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास अवेलेबल अभी नहीं थी, इसलिए हमने सिर्फ राई और जीरा का ही और मिर्च का ही छौंक लगा दिया। तो ये देखिए थोड़ी देर से हम फ्राई कर लेंगे और चटनी के साथ सर्व करेंगे। और साथ में आप इसमें मेयोनीज़ के साथ भी खा सकते हो और इसे सॉस के साथ भी खा सकते हो। तो जनरली ये चटनी के साथ ही अच्छी लगती है और बहुत ही सॉफ्ट और स्पंची बनती है और टेस्टी और काफ़ी हेल्दी है। आपको इसको खाने के बाद आपको भारी भारी सा नहीं लगेगा। ये बहुत ही हल्का सा नाश्ता है, तो 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है अपने घरों में ही। तो प्लीज़ ट्राई करें, अपने घर पे बनाएं ज़रूर से। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो please like, share and subscribe करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ना ना भूलें। तो चलिए आप भी इंजॉय कीजिए, अपने घरों में ज़रूर बनाइए। Thank you for watching my video and please subscribe कीजिए। अगर आपकी कोई भी एक क्वेरी हो, चाहे आपकी कोई भी डिश आपको बनवानी हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक यू.